Hello everyone, राश्ट्रिय आदर्स विध्याले सिक्षक भर्ती का नया नोटिफिकेशन जारी हुआ है, एप्लिकेशन फॉर्म भी जो है स्टार्ट हो चुके हैं, पाँच राजियों की वेकेंसी निकाली गई है इन स्कूल्स की, आदर्स विध्याले जो की आवासिय विध्याले हैं, रेजिदेंशल स्कूल है, यहाँ पर जो आपको सैलरी मिलेगी, साथ में फ्री रेजिदेंस, रहने की सुविधा भी आप लोगों को दी जाएगी, सभी विशय की वेकेंसी है, टीचिंग स्टाफ की भी वेकेंसी है, और नोन टीचिंग स्टाफ की भी वेकेंसी निकाली ग प्रतिष्ठान का नाम है महरसी सांधी पनी राश्ट्रिय वेद विद्या प्रतिष्ठान तो पांच राज्यों में ये आवासिय विद्याले खोले गई है राश्ट्री आदरस वेद विद्याले तो सबसे पहले जो हम सब्जैक्ट देख लेते हैं कौनकौन से सब्जैक्ट और क्या क्वालिफिकेशन एजडरी क्या है तो सबसे पहले जो है यहां section के सेवा के जो है वो पड दिये गए है और आईू सीमा प्रती महावेतन क्या मिलेगा ये चीजे यहां पर बताई गई है जिनको शास्तर का जो है जो है जो है जो है ग्यान है ठीक है वेदों का ज्यान है क्वालिफिकेशन है तो वो जो है student यहां पर form fill कर पाएंगे, subject जो हैं वो आप देख ले, salary यहां पर हर subject के लिए 65,000 पर मन्त और न्यूनतम 25 वर्स अधिकतम 55 वर्स जो है वो आयू रखी गई है, तो कुल इनके जो है वो 23 यहां पर vacancy निकाली गई है, सेक्षणिक सहयोगी विशय, जिनको आदुनिक विशय के नाम से हम जानते हैं, जैसे संस्कृत है, गणित है, अंग्रेजी है, सामाने विज्ञान है, उसके बाद सामाजी की विज्ञान है, computer science और योग है, तो कुल जो है वो 24 यहां पर vacancy निकाली गई है, और सभी के लिए जो सेलरी है, आप देख सकते हैं, 45,000 सभी की सेलरी दिखाई गई है, ठीक है, और यही सेलरी आप लोगों को यहां पर मिलेगी, नियूनतम 25 वर्स उम्र रखी गई है, और अधिकतम 55 वर्स, 25 से लेकर 55 वर्स के बीच में अगर आपकी आयू है, आपका subject है, सालरी काफी कुल रिक्तिस्थान यहां पर दो, तीन, पाँच है, टोटल पाँच है, आयू सीमा जो है, वो 25 से 40 वर्स है यहां पर, और अधिकतम मान दे जो है, वो 40,000 वार्डन को, और 20,000 वो MTS को, ठीक है, और जो है, मुख्य वाते जो है, वो क्या है, तो यहां पर जो सेक्षर सहयो किता है, माननेता प्राप्त विस्व विध्याले से संस्क्रित विशय इसनात तक स्थर में 55 प्रतिशत मार्क्स होने चाहिए, तथा संस्क्रित विशय इसनात कोत्तर, यानि पोस्ट ग्रेजवेट की उपाधी में 60 प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त किये हो, ठीक है, तो सास्तर विशय शास्त्री में 55% तथा संस्कृत या सास्तर विशय आचार्य में 55% से अधिकंग प्राप्त किये हैं और चाहिए B.E.D. या फिर सिक्षा सास्त्री ठीक है तो यहां पर संस्कृत विशय के लिए graduation होनी चाहिए पोस्ट ग्रेजुशन होनी चाहिए आप लोगों की संस्कृत विशय में और साथ में होना चाहिए B.E.D. ठीक है उसके बाद वांचनिय योगिता में अगर आपके पास एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन है जैसे आप में संस्कृत विशय को पढ़ाने की योगिता है या फिर जो है संस्कृत संभासन भगवत गीता सब्द रूप धातू रूपादी सिखाने का अच्छा अनुबव है या फिर संस्कृत संभासन और संस्कृत में दक्षता है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं ठीक है तो ये जो है वो compulsory नहीं है compulsory जो है वो मैंने आपको ब कर सकते हैं तो यहां पर मानेता प्राप्त विष्व विध्याले से संबंदित विषय यानि इन जो भी विषय यहां पर है इनमें आपने इस नात कोत्तर आपने पोस्ट ग्रेजवेट की डिग्री हांसिल की हो आपके पास बीएड होना चाहिए 10th 12th या फिर होनी चाहिए बस यहां पर पीजी बीएड 10th 12th या ग्रेजुईशन में संस्कृत भासा का अध्यान और अगर आपने यहां पर टैट क्लियर किया है कोई भी स्टेट या फिर सी टैट तो आपको यहां पर प्रात्मिक्ता मिलेगी योग अध्यापक के लिए यहां पर कहा है कि आपके पास जो है ग्रेजुईशन होना चाहिए योग में सांखे योग में नैच्रोपैथी में या फिर योग विग्यान विशय में और बाकी जो है समस्त आसन योग अध्यापक बनेंगे तो आसन प्रानायाम तीक है इसमें जो है अभ्यास और पून कुशलाप होने च कि वेद संस्कृत योग विशय के साथ इसनातक सास्त्री अथ्वा अचार्य या इसनातकोत्तर की उपाधी सैकिंड जो है यहाँ पर यह आवशक योग इताएं हैं बाल मनो विग्यान यानि साइकलोजी चाइल साइकलोजी बाल मार्ग दर्षन परामर्स विशय में प्रमा पत्र होना चाहिए MTS के लिए यहाँ पर मानेता प्राप्त बोर्ड से बार्वी संस्कृत भासा या फिर वेद के साथ उत्तीन अथवा उत्तर मध्यमा उत्तीन हो आउट सोर्स से ही लिया जाएगा ठीक है तो यह qualification जो की यहाँ पर दी गई थी बहुत अच्छे तरीके से म पर रहेंगे तो उनको सैलरी के साथ में जो है यहाँ पर रहेंगे और जो है क्या इंपोर्टेंट है अब देखिए यह जो विद्याले खोले गए हैं सिक्षा मंत्राले भारे सरकार की स्विकृति के अनुसार महर्सी सांधीपनी राश्री वेद विद्या प्रतिष्ठान चिंतामन गनेश मार्ग पोस्ट जवासिया उजयन मध्यप्रदेश के द्वारा निकाली गई है और जो स्कूल खोले गए हैं द्वारिका गुजरात में वद्रीनात उत्राखंड में पूरी ओडिसा में स्रंगेरी करनाटक में और गुहाटी असम में पांच राश्री आध ही candidate होगे अगर आपका selection यहाँ पर हो जाता है यह सेवाय जो है अभी starting है तो सम्विदा के आधार पर यहाँ पर selection होगा तो यहाँ पर कोई exam नहीं होगा और केवल जो है interview आपका लिया जाएगा online आविदन पत्र भढ़ने की जो अंतिम डेट है वो 20 दर्ज 2023 रहेगी यानि आप लोगों को जो online फ़र्म भढ़ना है तो उसकी last date 20 दर्ज 2023 है उसके बाद आप क्या करेंगे डाउनलोड कर लेंगे उसे फ़र्म को भढ़ने के बाद online ही भढ़ना है उसके बाद डाउनलोड करके उसकी copy निकालनी है online आविदन पत्र की स्वय प्रमानित प्रती speed post के माध्यम से प्रतिष्ठान कार्याले में 27 दर्ज 2023 तक प्राप्त होना अनिवार है तो application form फिल करने की जो लास्ट डेट है वो अलग है 20 अक्तूबर 2023 तक आप भढ़ लेंगे online उसके बाद आप लोगों को भेज ली है साथ दिन के अंदर online आविदन की link यथा सिगर प्रतिष्ठान की website जो है यह main website है इस पर उपलब्द होगी और application form जो है start हो चुके है तो यह सारी चीज़े मैंने आप लोगों को अच्छे से बता दी है बाकी आप लोग application form फिल करेंगे तो मैं आप लोगों को link शियर कर दूँगी इसे और भी अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे क्योंकि केवल साथ पेजो की ही PDF फाइल है कहीं पर भी आविदन करते हैं सबसे पहले पूरी PDF को अच्छे से पढ़ें उसके बाद आविदन करें तो यह जो है इसकी main website है महर्षी सांधीपनी राष्ट्री वेद विद्या प्रतिस्ठान उजयन ठीक है यह main website जो की शिक्षा मंत्राले भारस सरकार का स्वायत शासी संस्थान है यहाँ पर आप थोड़ा सा नीचे आएंगे एक तो पुराना notification उसे आप ना देखे बिल्कुल फ्रेस जो notification है जो की 410-2023 को आया है उसके बाद आवेदन आप लोगों को कैसे करना है तो यह जो स्टार्टिंग में दिख रहा है यहाँ पर लिखा है वेद अध्यापक के लिए तो आपको करना है आधुनिक अध्यापक अगर आप संस्क्रित, सामाजिक विशे, कम्प्यूटर या और भी सब्जक के लिए आप अप्लाई करते हैं तो यह modern teacher जो है यहाँ पर आप करेंगे वार्डन और MTS के लिए गैर सेक्शन एक पद इस पर आप लोगों को क्लिक करना है जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो 20 अक्टूबर तक आपको भढ़ लेना है यह पेस ओपन हो जाएगा सबसे पहले आप लोगों को लोग इन करना होगा यूजर आडी और पासवर्ड यहाँ पर डालना होगा लॉग इन करना होगा और अप्लिकेशन फॉर्म आपके सामने आ जाएगा उसे फिल करना है डाउनलोड करना है अपने डॉकुमेंट के साथ में जो है दिये गए एडरस पर आप लोगों को भेज़दा है ठीक है काफी अच्छी जो है वो सैलरी यहाँ पर दिखाई गई है आप देख सकते हैं 45 अजा सैलरी जो है बिना एक्जाम के यहाँ पर जो है आप लोग टीचर बन पाएंगे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू